सुख सागर तीसरा स्कंद अट्ठाईसवां अध्याय। इस अध्याय में आज हम पढ़ेंगे श्री कपिल देव जी द्वारा देवहूति को मनुष्य शरीर की उत्पत्ति एवं मृत्यु का वर्णन। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाने के बाद ऑल पर क्लिक करें ताकि आने वाले हर अध्याय को आप भली भांति सुन सकें। तो चलिए इस अध्याय को आरंभ करते हैं। मैत्रेय जी बोले, हे विदुर, इतनी कथा सुनकर देवहूति ने श्री कपिल देव जी से पूछा, हे प्रभु, जो मनुष्य श्री नारायण जी से विमुख रहते हैं उनका मरने के बाद क्या हाल होता है, यह सुनाने की कृपा करें। श्री कपिल देव जी बोले, हे माता, संसारी मनुष्य परिवार, घर, धन आदि माया जाल में पड़कर अपनी आयु को व्यर्थ नष्ट कर देता है। युवावस्था में मनुष्य जिन व्यक्तियों का पालन पोषण करता है वे ही व्यक्ति वृद्धावस्था में उसे कष्ट पहुंचाते हैं। अब मैं तुमसे मनुष्य की उत्पत्ति, जन्म और मरण का हाल कहता हूँ, इसे ध्यानपूर्वक सुनिए। श्री नारायण जी की कृपा से स्त्री को जिस दिन गर्भ रहना होता है उस दिन मैथुन के समय पुरुष का वीर्य स्त्री के रज के साथ मिलकर खौलने लगता है। पांचवें दिन उसमें पानी के समान बुलबुला उठता है तथा दसवें दिन उसकी बेर के समान गांठ बन जाती है। पंद्रहवें दिन यह गांठ मांस का पिंड बनकर कुछ लंबी तथा गोल हो जाती है। एक मास में उसमें हाथ, पांव तथा मस्तक के चिन्ह बनने आरंभ हो जाते हैं। दूसरे मास में उंगलियां बनती हैं तथा तीसरे मास में चमड़ा एवं हड्डी का निर्माण होता है। चौथे मास में शरीर में रोएं तथा आंख, कान आदि इंद्रियों के आकार बन जाते हैं। श्री नारायण जी की कृपा से पांचवें मास में उसमें जीवात्मा का प्रवेश हो जाता है। तब उसे भूख तथा प्यास सताने लगती है। छठवें मास में उसका मस्तक नीचे और पैर ऊपर हो जाते हैं। उस स्थिति में उसका हृदय बहुत गड़बड़ाता है। सातवें महीने में उसे अपने पिछले कई जन्मों तथा आठवें महीने में सौ जन्मों पीछे का हाल याद आने लगता है। उस समय उसे ज्ञान प्राप्त होता है और वह अपने हृदय में यह विचार कर पछताने लगता है कि मैंने पिछले जन्मों में अमुक अमुक कर्म करके ऐसा दुख अथवा सुख प्राप्त किया था। उस समय वह श्री नारायण जी का स्मरण कर इस प्रकार विनती करने लगता है कि हे प्रभु, मैंने पिछले जन्मों में संसारी सुख तथा स्त्री पुत्रादि के मोह में पड़कर अपना ज्ञान नष्ट कर दिया था, इसी से मैं इस जन्म मरण से मुक्ति नहीं पा सका।
संत महात्माओं को सत्संग न करने के कारण ही अब मैं यहाँ उल्टा लटका हुआ दुख पा रहा हूँ। हे प्रभु, अब आप कृपा करके मुझे इस नरक कुंड से बाहर निकाल दीजिए। मैं आपकी तन मन से सेवा करता हूँ। अब आप मुझ पर ऐसी कृपा कीजिए कि यह ज्ञान मुझे किसी प्रकार विस्मरण न हो तथा संसार में पहुंचकर मैं ऐसा कार्य करूँ जिसके द्वारा इस जन्म मरण से मैं सदैव को मुक्ति पा जाऊँ। हे माता, जब नवा अथवा दसवां मास आता है तब वायु का वेग उसे बाहर गिरा देता है। गर्भावस्था में कन्या बाईं और तथा पुत्र दाहिनी ओर की कोख में रहता है। जिस समय वह पृथ्वी पर गिरकर रुदन करता है, उस समय वह श्री जगदीश्वर की माया से अपने पूर्व जन्म का ज्ञान भूल जाता है। तब वह अपनी बाल्यावस्था में भूख प्यास लगने पर भी रोने के अतिरिक्त कुछ बोल नहीं सकता। वह बिछौने पर पड़ा पड़ा मलमूत्र आदि करता है और जब तक कोई उसे उठाता नहीं तब तक उसी में पड़ा रहकर कष्ट पाता रहता है। तदुपरांत उसके माता पिता मलमूत्र आदि धोकर उसे गोद में बिठा लेते हैं। शैशव अवस्था के बाद जब वह पाँच वर्ष का बालक होता है, तब उसके माता पिता उसे विद्या सीखने के लिए गुरु को सौंप देते हैं। विद्या अध्ययन के समय वह मारा पीटा जाता है और अपनी इच्छानुसार खेलने भी नहीं पाता, बल्कि वही बालक सोलह वर्ष की अवस्था प्राप्त होते ही तरुण कहलाता है। उसी समय वह अच्छे अच्छे वस्त्राभूषण पहनता है और काम, क्रोध, मोह आदि में पड़कर अपने समान किसी दूसरे को नहीं समझता। यदि वह दरिद्र होता है तो दूसरों को सुंदर वस्त्राभूषण पहने देखकर उससे ईर्ष्या होती है। फिर विवाह होने के बाद घर में स्त्री आ जाने पर वह खाने कमाने की चिंता में पड़ जाता है और उसी चिंता में दिन रात चिंतित रहकर अपने जीवन को व्यर्थ गंवाने में लगा देता है। जिस मनुष्य ने अपने पूर्व जन्म में दान, धर्म आदि शुभ कर्म नहीं किए होते हैं, वह अधिक दरिद्र होकर पेट भरने की चिंता में आठों प्रहर दुखी रहता है। जब उसके पुत्री पुत्र आदि प्रकट होते हैं तब वह उनकी ममता में पड़कर अनेक प्रकार के झूठ सत्य बोलकर धन कमाता है और उसका पालन पोषण करता है। युवावस्था बीतने पर जब वृद्धावस्था आती है, तब मनुष्य को आंखों से कम दिखाई देता है और कानों से कम सुनाई पड़ता है। उस समय धन कमाने की शक्ति भी नष्ट हो जाती है। तब वह अपने घर में पड़ा हुआ लंबी लंबी सांसें लेता है और पछताता हुआ इस प्रकार विचार करता है कि अब मैं अपनी संतान का पालन पोषण किस प्रकार करूंगा। यदि दरिद्र होता है तो उस समय भोजन, वस्त्र आदि के अभाव के कारण अत्यंत कष्ट उठाता है। जिसके पुत्र स्वयं धन उपार्जन करते हैं, वे अपनी पत्नी सहित उस वृद्ध पिता को अपने शत्रु के समान समझने लगते हैं। उस समय अपने हृदय में बहुत पछतावा हुआ इस प्रकार सोचता है, कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ और धन कमाने योग्य नहीं रहा हूँ, इसलिए ये सब लोग जिनका मैंने जीवन पोषण किया था, अब समय पर मेरे खाने पीने की सुध भी नहीं लेते हैं। हे माता, उस समय इन कष्टों को देखकर वह ईश्वर से अपनी मृत्यु की कामना करता है, परंतु आयु समाप्त हुए बिना उसे मृत्यु नहीं होती है। अपनी उस करुण दशा पर उसकी आँखों से आँसू गिरने लगते हैं, जिस समय यमदूत अपना भयानक स्वरूप धारण कर उसे डराते तथा धमकाते हैं, उस समय उनके भय के मारे उसका मलमूत्र निकल जाता है। वे यमदूत उसके अतिरिक्त अन्य किसी को दिखाई नहीं देते। उस समय परिवार वाले लोग दिखावे के लिए झूठी प्रीति देखकर रोने लगते हैं। उस समय रोने पीटने के कारण यमदूत उसे और अधिक दुख देते हैं। इस समय श्री हरि का कथा कीर्तन सुनाना और गंगाजल, तुलसी, शालिग्राम का चरणामृत उसके मुख में डालना एवं साधु वैष्णवों की चरण रज को उसको शरीर पर लगाना उचित है, परंतु ऐसा कोई नहीं करता। सब लोग दिखावे के लिए बैठे बैठे केवल रोते ही रहते हैं। और इसी प्रकार यहाँ पर 28वां अध्याय समाप्त होता है। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाएँ। बाकी के सभी अध्यायों के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, वहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। और हमारी आपसे एक विनती और है, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर ज़रूर करें, ताकि हमारे जितने भी भारतीय लोग अपनी संस्कृति से विमुख हो चुके हैं, उन्हें हम अपनी संस्कृति की ओर वापस से रुझा सकें। और यही है sakaratmak parivartan.